Hello everyone, this video is presented to you by Sophia with the collaboration of BACS. हमारी एक्सरसाइज 5.3 चल रही थी जिसके अंदर हम क्वेश्चन 14 तक कंप्लीट कर चुके थे। तो अब हम क्वेश्चन 15 देख लेते हैं। एक बारी क्वेश्चन 15 पढ़ लीजिए। लैंग्वेज वाला क्वेश्चन है। लैंग्वेज वाले क्वेश्चन में बच्चों को सिर्फ इसको एपी में कन्वर्ट करने में थोड़ी प्रॉब्लम आती है, अदरवाइज़ सब इसको स्कोरिंग कर लेते हैं ईजिली। तो इस क्वेश्चन को पढ़ लीजिए ज़रा। A contract on construction job specifies a penalty for delay of completion be, मतलब एक कोई कंस्ट्रक्शन का काम है, मान लीजिए कोई बिल्डिंग बनाई जा रही है और उस बिल्डिंग बनाने के लिए एक टाइम को जो है स्पेसिफाई कर दिया जाए, कर दिया जाता है, यानी टाइम को निर्धारित कर दिया जाता है कि भाई इतने दिनों में बिल्डिंग बननी चाहिए, और अगर उससे ज़्यादा यानी बियॉन्ड द सेलेक्टेड डेज से जितने भी दिनों को निर्धारित किया गया है अगर उससे ज़्यादा टाइम लेते हैं तो पेनल्टी लगेगी। फॉर एन एग्जांपल मान लीजिए कि अगर 100 दिन में उसने बोला है बिल्डिंग 100 दिन में बन जानी चाहिए, तो जैसे ही 100 दिन से ऊपर अगर लगेंगे, यानी पहला दिन अगर लगा 101 दिन हो गए, 102 दिन हो गए, तो बोल रहा है मैं एक दिन के पैसे लूँगा एक्स्ट्रा, यानी पेनल्टी लगनी पड़ेगी उस पर, वह अब उसको फ़ाइन भरना पड़ेगा। तो बोल रहा है अगर मान लो उसने कोई जो कंस्ट्रक्शन का जो काम है अगर वो 30 दिन तक लेट किया और पहले दिन की पेनल्टी 200 रुपये है, बोल रहा है पहले दिन की जो पेनल्टी है वो है 200 रुपये, बोल रहा है फिर बाद में पचास पचास रुपये उस पर पेनल्टी बढ़ती जा रही है, यानी अगले दिन 250 रुपये हो गई, यानी अगले दिन 300 रुपये पेनल्टी हो गई, यानी पहले दिन लेट होने पर जो लिमिटेड टाइम है उससे लेट होने पर पहले दिन जो फ़ाइन भरना पड़ेगा वो 200 भरना पड़ेगा, अगले दिन 250 भरना पड़ेगा, फिर उसके अगले दिन 300, ऐसे पचास पचास रुपये ऐसे ऐसे बढ़ता जाएगा। और ये कब तक होगा? 30 दिन तक। कब तक होगा? 30 दिन तक। यानी एन कितना दिया है आपको? 30। क्लियर है? बोल रहा है तो टोटल, यानी टोटल उसको कितना फ़ाइन भरना पड़ेगा, कितनी पेनल्टी देनी पड़ेगी, आपको वो निकालना है। तो टोटल फाइन एक तरीके से हमें ऐड ही तो करना है, 200 प्लस 250 प्लस 300, और जब ऐड करना होता है यानी सम निकालना है, और सम का फार्मूला आपको पता ही है, S N is equals to N by two, two A plus N minus one into में डी। क्लियर है? अच्छा ए कितना है? ए आपको पता है, ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पर? 200। क्लियर है? और डी की वैल्यू कितनी है? A two minus A one, A two ढाई सौ माइनस दो सौ यानी 50। क्लियर है? एन की वैल्यू है, ए की वैल्यू है, डी की वैल्यू है, एस एन निकालना है, बस इसमें वैल्यूज़ पुट कर दीजिए और आंसर निकाल दीजिए। तो बोलो ज़रा एन की वैल्यू कितनी है? 30 डिवाइडेड बाय 2, उसके बाद 2 इंटू में ए, 2 इंटू में ए, और ए की वैल्यू कितनी है? 200 प्लस एन की वैल्यू कितनी है? 30 माइनस 1 इंटू में डी, और डी की वैल्यू कितनी है? 50। क्लियर है? बस अब इसको आप सॉल्व कर दीजिए, सॉल्व करके एस एन की वैल्यू निकाल दीजिए, जो भी वैल्यू आएगी क्लियर है? वही हमारा क्या होगा, ये जो ढाई सौ, ये तीस दिन के अंदर जो पेनल्टी दी जाएगी वही हमारा आंसर होगा। क्लियर है? I hope आप इसके बाद कैलकुलेशन तो कर ही लेंगे, और कोई कैलकुलेशन में डाउट आता है तो I be there for you. तो ये हमारा क्वेश्चन फिफ्टीन हो गया। अब उसके बाद क्वेश्चन सिक्सटीन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन सिक्सटीन को एक बार आप पढ़ लीजिए, क्वेश्चन सिक्सटीन में क्या कह रहा है ये। <coughs> क्वेश्चन सिक्सटीन के अंदर a sum of rupees seven hundred is to be used to give seven cash prizes. अच्छा, इसको समझ लेते हैं एक बारी। बोल रहा है कि भाई मान लेते हैं क्लास है, उसके अंदर सात प्राइज़ देने हैं बच्चों को, सात अवार्ड देने, सात प्राइज़ देने, ठीक है। और बोल रहा है कि सिर्फ सात सौ रुपये हमारे पास। कितने रुपये? सात सौ रुपये। यानी पहला बच्चा, दूसरा बच्चा, तीसरा बच्चा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, इन सातों को कुछ ना कुछ प्राइज़ देना है, ठीक है। अब सात रुपये हैं तो आप सोच रहे होगे यार सौ सौ सबको दे दो, ईजिली हो जाएगा, ठीक है। लेकिन उसके अलावा इसने एक कंडीशन लगा दी है। क्या कंडीशन लगा दी है? If each prize is rupees twenty less than its preceding price, यानी कि बोल रहा है जो पहला बच्चा जो है ना, जो पहला बच्चा है, अगर उसको मान लो सौ रुपये दिए जाते हैं ना, सौ रुपये का प्राइस है, सौ रुपये की अमाउंट वाला आप प्राइस लेकर आ रहे हो, तो अगले बच्चे का जो प्राइस हो ना वो बीस रुपये कम होना चाहिए, यानी पहले बच्चे से बीस कम होना चाहिए, यानी अस्सी होना चाहिए। बोल रहा फिर ऐसे ही अगले बच्चे का जो प्राइस होना चाहिए ना, इस वाले बच्चे से बीस कम होना चाहिए। यानी ऑब्वियस सी बात है होना भी चाहिए, क्योंकि जो फर्स्ट आएगा उसका जो, उसका जो प्राइस का अमाउंट होना चाहिए, प्राइस की जो कीमत होनी चाहिए वो भाई ज़्यादा होनी चाहिए, सेकंड वाले की फर्स्ट वाले से कम होनी चाहिए, और थर्ड वाले की सेकंड वाले से भी कम होनी चाहिए। तो इन्होंने भी वही सीक्वेंस रखा है कि इसकी जो है वो इससे कम, यानी ये जो है फर्स्ट वाला उसका बीस रुपये कम इससे, फिर इसका बीस रुपये कम इससे, फिर इसका बीस रुपये कम इससे, यानी सबके बीस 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 रुपये आपको डिक्रीज़ करते जाने हैं। अब इसमें प्रॉब्लम वाली बात क्या है कि हमें जो फर्स्ट प्राइज़ वाला है, जैसे मैंने यहाँ पे हंड्रेड मान लिया है तो अपने पास से माना है, इसकी अमाउंट नहीं दी है। और जब कुछ ऐसा होता है ना जिसकी अमाउंट नहीं दी जाती, तो हम वहाँ पर क्या बोलते हैं कि इसकी अमाउंट मान लेते हैं, लेट, लेट करनी पड़ती है कि इसकी एक्स है। तो बताओ अगले वाले की कितनी होगी, बीस कम है ना इसकी, क्लियर है। और बीस कम को कैसे लिखेंगे, जैसे हंड्रेड माइनस एट्टी, ये hundred minus twenty is equal to eighty है ना, है ना। तो इसकी अगर एक्स है तो इसमें से बीस घटाऊंगा तभी तो इसकी आएगी, यानी एक्स माइनस ट्वेंटी। क्लियर हो रही है मेरी बात? तो एक बारी देख लेते हैं, इधर देखो कि हम क्या करेंगे, लेट करना पड़ेगा मैं कि माना जो पहला विनर है उसको उसकी प्राइस, यानी उसका प्राइस की जो अमाउंट है वो कितनी है, एक्स मान लेते हैं हम। Let the cost of first prize, या एक काम करो आप ए ही मान लो ताकि आपको कन्फ्यूजन भी ना हो। Let the cost of first prize be A मान लेते हैं उसको, ठीक है। यानी जो वो पहला विनर है, जो फर्स्ट विनर को जो प्राइस दिया जा रहा है, ठीक है, वो कितना है, ए है। तो अगला क्या होगा बताओ ज़रा, अगला बीस रुपये कम है तो ए माइनस ट्वेंटी, क्लियर है। और अगला क्या होगा, अगला भी बीस रुपये और कम है, तो बोलो ज़रा ए माइनस ट्वेंटी ये है, तो अगला बीस और कम, तो बीस और कम कर दिए मैंने, तो कितना हो गया ये ए माइनस फोर्टी, क्लियर है। बस ए पी बनानी है इसकी, उसके बाद आप इजीली सॉल्व कर लेंगे इसको। और ऐसे करते करते ये सात प्राइज़ है, ठीक है।
अब आपको पता है इन सातों प्राइस की कीमत कितनी है, यानी इसकी कीमत प्लस इसकी कीमत प्लस इसकी कीमत, तो ये सम ही तो निकल रहा है, योग ही तो निकल रहा है। तो यानी आपको एस सेवन दे रखा है कितना, सेवन हंड्रेड। क्लियर है मेरी बात? अच्छा ए दे रखा है, ए की वैल्यू देखो ए ही है, और डी की वैल्यू बोलो ज़रा, डी की value A two minus A one, और आपको पता है बीस बीस रुपये का फ़र्क है, तो इसका मतलब डी की वैल्यू कितनी आ गई, बीस ही आ गई। या आप चाहें A two minus A one कर सकते हैं, यानी ए माइनस ट्वेंटी, यहाँ दिखा देता हूँ आपको, A minus twenty minus A, देखो माइनस से माइनस कट गया तो वैल्यू कितनी आ गई, माइनस ट्वेंटी। क्लियर है? तो डी की वैल्यू कितनी है, माइनस ट्वेंटी। अब आपसे आप, आपको क्या निकालना है, इसमें प्राइजेस की वैल्यू निकालनी है कि हर प्राइस की वैल्यू क्या है, यानी ए की वैल्यू, ए माइनस अगला प्राइस कितने का है, अगला प्राइस कितने का है, यानी सातों प्राइस की आपको कीमत निकालनी है कि सातों प्राइस कितने के हैं। अगर मेरा पहले प्राइस की कीमत आ गई तो देखो बीस बीस सब में से घटाता जाऊँगा और सारे प्राइजेस की मेरी वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है? तो ज़रा लगाओ, एस एन वाला फार्मूला क्या था हमारा, N by two, two A plus N minus one into में डी। तो एस एन की वैल्यू बोलो ज़रा, एस एन की वैल्यू दी हुई है हमें सेवन हंड्रेड और एन की वैल्यू कितनी है हमारे पास, सात बाई टू। एन सात है ना, क्योंकि प्राइजेस हमारे पास कितने हैं, सात ही तो प्राइस बोल रहा है वो। क्लियर है? तो अब इसमें लगा दीजिए टू इंटू में ए, और ए की वैल्यू मेरे पास है नहीं, प्लस एन, एन कितना है सेवन माइनस वन इंटू में डी, और डी कितना है माइनस ट्वेंटी। माइनस वाले को अक्सर ब्रैकेट में रखा करो आप। क्लियर है? अब देखो ये टू इस तरफ चले जाएगा ऊपर और ये सेवन आ जाएगा नीचे, तो सेवन क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं हम, सेवन हंड्रेड इंटू में टू चला गया ऊपर और सेवन आ गया नीचे। क्लियर है? फिर देखो टू इंटू ए, ये तो टू ए ही रहने वाला है। क्लियर? अब देखो ये प्लस और ये माइनस, प्लस माइनस माइनस, अब seven minus one six into में ट्वेंटी। कोई डाउट? ठीक है। अब देखो ये ऊपर से कट रहा है, सेवन से ये वन पे गया, सेवन वन से सेवन और टू जीरो ऐसे ही आ गए। अब ये हंड्रेड इंटू टू ऊपर बच गया, इक्वल में कितना बच गया, two A minus six two से ट्वेल्व और ज़ीरो सात में, यानी बीस को सिक्स से मल्टीप्लाई किया वन ट्वेंटी आ गया हमारा। तो अब, अब आप यहाँ देख सकते हैं ये टू इंटू में हंड्रेड कितना हो गया, टू हंड्रेड। अब आप देख सकते हैं ये वाला माइनस वाला इधर आके प्लस का हो गया, तो ये प्लस वन ट्वेंटी और इक्वल में टू ए बच गया। अब इन दोनों का ऐड करके टू से डिवाइड कर दो, टू को हम इधर नीचे ले आएंगे तो ये हो गया हमारा थ्री ट्वेंटी और ये टू नीचे आ गया इज इक्वल्स टू ए। अब इसको इससे डिवाइड कर दो और ए की वैल्यू निकाल दो, तो टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, इसको काट दिया हमने तो ए की वैल्यू आ गई वन सिक्सटी।
तो यानी जो हमारा पहला प्राइस है उसकी कीमत कितनी है? वन सिक्सटी। अब ए माइनस ट्वेंटी, अगला प्राइस बीस रुपये कम है तो अगला प्राइस की वैल्यू बोलो ज़रा क्या होगी? एक सौ चालीस। अगले प्राइस की वैल्यू बोलो ज़रा कितनी होगी? एक सौ बीस। यानी इस तरीके से सात प्राइस की वैल्यू निकाल दो, मैं यहाँ लिख देता हूँ सातों के सातों प्राइस की वैल्यू बीस बीस रुपये घटाते जाओ, क्योंकि पहला प्राइस कितने का हो गया? एक सौ साठ, अगला एक सौ चालीस, अगला एक सौ बीस, अगला सौ रुपये का, फिर अस्सी का, फिर साठ का, और लास्ट प्राइस कितने का होगा? फोर्टी का। अब आप इनको सबको ऐड भी करोगे ना तो कितना आने वाला है? सेवन हंड्रेड ही आएगा। आप चाहे इसको क्रॉस चेक कर लें तो हमारे सात प्राइस हो गए जिनकी कीमत बीस बीस रुपये कम है हर प्राइस से। क्लियर है मेरी बात? I hope आपको ये बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा।